बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम असलाम लेकुम रिवायतों की लज़त में एक बार फिर से आपको खुशाम नीद कहते हैं मैं हूँ आपकी होस्त सोगिया फैसल रिवायतों की लज़त एक ऐसा शो है जहां हम आपको रिवायती खानों की रेसिपीज बताते हैं ना सिर्फ रिवायती खानों की रेसिपीज बताते हैं बलके हम आपको वो रेसिपीज भी बताते हैं जो कम से कम वक्त में बन जाएं क्योंकि आजकल हम लोग की रूटीन इतन खाये भी तो इसके साथ ही हम अपने शो में आपको वो रेसिपीस बताते हैं जो असानी से बन जाए टेस्टी हो लजीज हो खाने में मज़धार हो और कम से कम इंग्रीडियंट्स में बन जाए तो हमारे इस प्रोग्राम का आगास करते हैं रिवायतों कि इस लज़त में आज अलब कुम असलाम कैसी हैं तो आप अज ने बना रहे हैं चिकन इस्टिक बोटी अज आप ने रेसिपी क्यों चूज किये एक तो आपकी फैमिलि में आपके बुच्चों को बहुत मज़े की लगती है बार-बार आपसे डिमांड करते हैं कि इंसेंट और फिर आप सोचने के इतनी मैक्सिमम टाइम में आप क्या जल्दी कुछ बना सकते हैं तो बहुत कम वक्त लगता है इसमें और इसके अंदर जो इंग्रीडियंस आपके अवेलिबल जाते हैं वो आपकी घर में ही अवेलिब का वह संवार नर्ब नेट करासी कीजाना ही करें पाउद कर में हने हैं तो हम बंड़ में बताते हैं कको इंक क्या कि इपतना कितना हैट करेंगे शीया है इसमें एसमें फिर टे उताहों कितार जायुक्त कि के दूख गचे अग्री मस्टर्ड पेस्ट ठीक है अच्छा मस्टर्ड जो पेस्ट है इसका टेस्ट ना हर किसी को पसंद नहीं होता है जी जी तो इसके लिए क्या किया जा सकता है तो फिर आप इसको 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 कर सकते हैं किसी को बहुत पसंद होता है और किसी को तेस्ट नहीं होता है अगर बहु बिल्कुल बिल्कुल और यहां जाएगा यह बाइपाॉडर वाइप्र, वाइप टीज़पून स्थीक है ठीक है तो अब इसी कि साद ही हम अब अब इसी कि साद हम इसमें डालेंगे 1 टीज़पून सब्सक्राइब करें कि हमाई चिकन कम है ठीक है चिकन की कॉंटिटी कितनी लिया आपने 250 ग्रैम्स की यह जो आप स्पाइस बता रहे हैं 250 ग्रैम्स चिकन के हिसाब से टू टेस्ट टू टीस्पून इसमें जाएगा रेट चिली सोस अब इसको मेरिनेट करेंगे इसको मेरिनेशन में कितना टाइम देना किनी देर के लिए हम मेरिनेशन में लगता है इसको मेरिनेशन के लिए हम से 5-6 मिनट पस अच्छा 5-6 मिनट और हाईजीन कभी साथ-साथ खयाल रखें सफाई कर भी ठीक है तो चिकन मेरिनेट हो गई है अब क्या करेंगे हम अब इसक और छोड़ें पाद आएंगे दो तो लिए प्रॉटेश देने दो फ़ीख म्री खोड़ेंगे, फिर के भाद जब नेक्स आएंगे बिरक के बाद तो पिर बॉटे करेंगे तो क्या हम इसी रैसिपी को मटन और वीफ में भी ट्राय कर सकते हैं जी बिल्कुल एजी सेली कर सकत तो आप पहले से ही इसको मेरिनेट करके रखें दो-तीन घंटे अगर मटन की बात की जाए या भी ठीक है तो चिकन जब तक मेरिनेट होता है यहां पर वक्त वा एक चोटे से ब्रेक का तो कहीं जाएगा नहीं हमार साथ ही रहिएगा हम आते हैं वापस एक चोटे से ब्रेक के जी नाजरीन तो ब्रेक से वापस आ गए हैं और रिवायतों की लज़त के किचन में आज अनम हमें सिखा रही हैं चिकन स्टिक जी अनम तो चिकन मेरिनेट होगी? जी चिकन हमाई मेरिनेट हो गई है अब हम इसका कोटिंग करेंगे चिकन की ओके कोटिंग करने के लिए इसमें हम क्या अट करेंगे कोटिंग करने के लिए हम पेले एग लेंगे टू एग जे ओके इसमें सॉल्ट एग किया आपने नहीं इसमें सॉल्ट एड नहीं किया है इतने इनाफ है जी के अच्छा तो इसकी कोटिंग करेंगे एक इसकी वाव जब दस अमेजिंग आप यह अपने कॉन फ्लार में उसको अंडे के अंदर डालने के बाद कॉन फ्लार में जी जी और फिर उसके बाद इसके बाद हमने क्रम लिए क्या है तो नहीं अंडे को डुकित की कोटिंग के लिए पहले उसके बाद कॉन इंडे किक ब्रृड की कोटिंग करेंगे और उसके बाद ब्रेड्र gesch差不多 अच्छा को टफितिल को ड्रगे अच्छा कोट करेंगे अरिष civ Hug अचैसमें और बी कुछ हम एड कर सिखते हैंकि कैप्सिकं को होती है वहां किस अच्छी लगती है रेामिय। प्रेट बेल पेपर लगाने लिए नहीं एसी कि इस्टिक में लगाने के लिए लगा सकते हैं बहुत जबर्दद बहुत बगुप्सूरत लग रही है और रेड बेल पेपर और यलो बेल पेपर आप लगायें तो बहुत अच्छी लगीगी मुझे प्लेट आपको देती हैं जी ये प्लेट ले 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 हम थेंक यू जी अनम तो मुझे ये बताएं के कहां से सीखी आपने ये रेसिपी इतनी यूनीक रेसिपी बस घर में बेटके नही नही डिशी ट्राय करती रहती हूं और जैसे कि मैंने आपसे पहले भी का था कि अगर आपकी फैमिली फूदी हो तो फिर आपका दिल चाता है कि आप लेनी चीज़े क्रियेट करें हैं जी जी तुटल वैसे आनम मुझे बात बताएं कि रेस्टरांट का खाना कहते हैं कि ज्यादा मजेका होता है या जो बच्चे होते हैं बहुत शौक से खाते हैं घर में उनकरे होतें कि ये नहीं खाना जी बनी खााना तो इस वारे में आप क्या कहेंगे रेस्टरांट का खाना क्यों बहुत मजिका होता है रेस्टरांट खाना बस बहली बात है घर की मुर ख्लस बाराभार आवर्या है यह कर बहर जाने कर जो है वह मोका मिल जाता है कि आप जुए अच्छे माहौल में अच्छे एक इन्वारमेंन में बैटके जुए अपनी नीघाफ झाल कर लेते हैं और सम टाइम घर में भी अच्छा लगता है, मज़ आता है आउटिंग भी हो जाती है और दिनर और लुझ भी प्लाइन लेकिन कभी कभी ऐसे होता है कि कुछ ऐसी जगाएं है जहां कि निहारी और इस तरह की चीज़ बहुत मशूर है जी जी तो वह वहाँ बहुत मज़े की होती है वैसे वह वह वाकर बाहर जाके खाने में ही मज़ा मज़ा रहर है और घर में उस तरह की बन सकती है और बिए लोस्यड़ तरह कि यह पर बहुत ज्यादा कौंटिटी में बनाते है शाय इस वज़ा से वहां डिफेंट डिफेंट इपरिंड करता है कुकिंग मैंथेट पर इपरिपेंड करता है अपके और आला ने हर बंदे के सिपने ही अ किते होते है रहना कोई हipes अपिन प्रमान का से जाय का समय खिंगा है हर प्राइब बिल्कुर तो यह आप जो है वो स्टिक रेड़ि करई इसके बाद हम क्या एक साथ ? इसके बाद इसको हम खराकर दिज रहें ंग ऐस मेरेगर 74 इसको बहुत ज्यादे जो बहुत सी रेसिपीज ने आपको अपने अपने अग्सपरिमेंट किये हम से शेयर करें कॉंटिनेंटल में आपको बता हूँ तो इस्टफ चिकन हो गई आपकी पीज़ हो गए बर्गर हो गई अरुल गर्पिजाों तो आपकी टाइम लगता है तो जब आपको खाना है तो पुरी प्रेशन कर ले चीजों की तोप कि लिए भाता हिगरा को कि हमें कुग बताएं के रिवायती खानों के हवाले से कि हमारा ये जो आपने नाजरेन हैं उनको रिवायती खानों के हवाले से ही रेसिपी बताते हैं वो रेसिपी जो कम टाइम में तयार हो जाते हैं आज खल आपको पता है कि जो हमारी रोटीन होती है कितनी टफ़ शिडियूल होता है तो इस हमाले से मुझे बताएं कि और कौन अधा वगरा बनाते उसमें भी आप चिकन की स्टफिंग कर सकते जिसे हालू के पराठे होते बेसन के पराठे होते उसके साथ जो देसी हमारी चट्णिया होती है गर में जो हम बनाते अब वी तक हमारे आँ तो यही कॉंसर्फटर हम बनाते हूं मैं बिसकिलिग में जो तो अपना फ्लेवर रहता है नो मुझे बताया आपके बच्छे प्रक्षी मुखने नॉर्मली चिकन खा लेते हैं अध्ष फूड भी कहा लेते हैं इस बच्छे के होगते हैं सब्सक्राइब बच्छे बात धाल ल्गत बागते हैं, तो फिर क्स तरह से कॉन सी ऐसी चीज है क अच्छा में यहां पर यह बता चाहूंगी दाल से भी आप नहीं नहीं कर सकते हैं दाल की टिकी बना लें आप उसके साथ राइस जो है वो अच्छे से कुक करके आप उसके जब प्रेजेंटेशन कर रहे होते हैं तो प्रेजेंटेशन आपको वाकई ऐसा दिल चाहे कि आप बिल्कुल ऐसा ही है और सब्सक्राइब के हवाले से ग्रीन वैजेज में भी बहुत ज्यादा फाइबर होता है तो नाजरीन अगर आप लोग डाइट के साथ साथ फाइबर का यूज भी अपनी डाइट में रखे हैं क्योंके फाइबर भी बहुत ज्यादा है आपके लिए जी तो ग्रीन वैजेज में बहुत ज्यादा फाइबर होता है तो इसके हवाले से मुझे बताएं कि क्या क्या बन सकता है वैजीज में और के जो हम एजी बना भी सकते हैं और बच्चों को बहुत ज्यादा करना पड़े के बिटा कालो खाना ले लेकि उनके पीछे ना आप उसको चोटे-चोटे क्यूज में कट करके उनके लिए बच्चों को जैसे पराठे में चुपा कर दे दे या बन में उसकी डाल की टिकी बनाया तो उसमें आप डाल सकती है एड़न कर सकती है बिल्कुल चॉप पर्टिंग और साथ में फ्राइस दे दे और कलर ऐसे डा कर रही है जब तक हम लेते हैं यहां पर छोटा सा ब्रेक आप कहीं जाएगा नहीं ब्रेक के बाद हम आपको बताते हैं कि उसको किस तरह से फ्राइब करेंगे जी नाजवीन वालकम बैक आफ्टर दे ब्रेक रिवायतों की लज़त में अनम बना रही है चिकन स्टिक जी अनम अब क्या करने वाली है आप चिकन के साथ अच्छी यहां भी हमाई चिकन स्टिक हमने जो है चिकन स्टिक पे लगा दिये अब हम ख्लैमोन करेंगे और फिर इसको कुप करेंगे ठीक है तो फिर आप यहां आजाए और वहां के आपके काउंटर पे चली जाती हूँ अब भी इसमें ओलाड करना जी ओला एड आट करे कि अच्छी नेंगे उसके बाद हम इसमें फ्राइब करेंगे तो फिर हमारे क्रम्स होते हैं वह बिल्कुल अजीब से जिस्टरा है और सौगनेस आजाती है यह जिकन में भी वह बहुत जाद चिकन जो है और अनियन वगर जो हमने लगा है वह बहुत आइल एबसॉप कर लेत तो फिर उसके जो फ्लेवर होता है वह अच्छा नहीं रहता है अच्छा अनम मुझे पताएं कि जो सीफूद लवर्स होते हैं तो क्या इसी रेसिपी को वह फिश और प्रॉंस के साथ प्राइब कर सकते हैं जी बिल्कुल कर सकते हैं तो जी जनाब आपने सुना कि अगर आ यह है कि फिश में टाइम और ज्यादा कम लगता है जैसे अभी चिकन में हाफ हावर लगता है और फिर जब आप करते हैं तो 10 तो 15 मिनट बास उसको इतना टाइम दे दे देंगे के फ्लेवर जो है वो फिश के अंदर अच्छे से आज राए ठीक है तो फिर अब ऑल हो गया करते हैं कि क्या फ्लेम हम थोड़ी सी लो करेंगे इसका कलर आता है लो कर देंगे फ्लेम हाँ यह तो यह तो से कर लेंगे आप जी इसलिए मैंने इस्टिक है वाली लिए अच्छा टीक है बढ़ी यह तो आपक्सपर्ट हैं जो हाथ उसको कर सकती है वरना मुझा नहीं कि जब आप आफ ज्यादा एक करते हैं और जो आपकी इस्टिक होती है वो ठीक नहीं होती है यही चोटी-चोटी टिप्स होती है जो हम लोगों को प्रवाइट करते है अपनी जनरेशन जो है उसको बगताते है कि अगर आप इन चोटी-चोटी चीजों का खयाल रखे तो आपके कोकिंग में कभी बी इन्शाललग कोई मसला नहीं होगा तो इसलिए आपने इस पैशली यह वाली इस तेख सकते है नाजरीन आप लोग सपेशली जो इनों ने यह इस टिक यूज की है कि आप इसको अराम से अपन डाउन कर सकते हाथों से वी अब कितना टाइम लगेगा इसको बनाने में बस इसको तीन से चार मिनट लगेंगे हमें ठीक है इसको हम जड़ा के थोड़ी जिर कवर कर देते हैं ताकि अच्छी से हमाई चिकन कुक हो जाए ठीक है अनम तो चिकन की तो रेसिपी आपने बताहिए मैं चाहूंगी के मजीद आप वेजीटेबल्स और डालों के बारे में बताएं क्योंकि उनके फाइदे ज्यादा है आज कि हमारी जो यंग जनरेशन कहलें वो फास्पूट की तरफ बहुत ज्यादा जाती है तो कौन सी डिशिस हैं कोई ऐसी टिप्स बताएं जो माई बहुत परेशान रहती है उनक करें से ऐड़ाउन करके अपिदाल का पापड बना सकती हैं वीजीज के साथ भी आप यह पी कर सकती हैं कि उसकी टिकिया वगशा बना कि उसको इस तरह प्रेज arrangement करें कि आपको दिल बड़े रेस्टोरान बगर जाते हैं जब उनकी प्रेजनेशन यहां और किसी का खाना भी अच्छान होता लेकिशन आप धेचते ही आप दिल करता है कि यार हो फाक्रिशन का फीटेशने लेकिन खाने कर वहां चाहिए और कि जा युच बाद द्rolेंगे रेदे को फिके वाता में नहीं आता है वह प्रेजेंटेशन के पीछे इतने क्रेजी होते हैं तो उसकी वज़ा से भी जाना पसंद करते हैं और सम्टाइम कुछ लोग के खाना तो बहुत अच्छ होता है लेकिन प्रेजेंटेशन एट्रक्टिव नहीं होती है बिल्कुल तो दोनों ज़रुरी है टेस्ट भी ज़रूरी है प्रेजेंटेशन पी ज़रूरी है और इसको कितना अब इसको थोड़ा से टाइम है अब इसको हम तंड करेंगे जरा एक साइट सामाल चिकन अच्छी को जाए तो ये चिकन यहां पे जब तक को को खो रही है हम च पिकाड की तरफ चिकन स्टिक बोटी अच्जा तेल तीन से चार खाने के चमच मस्टर्ड पेस्ट आदा खाने के चमच नमक हस पे जरूरत चिली सॉस दो खाने के चमच सोया सॉस दो खाने के चमच चिकन पाउडर आदा चाय के चमच दखनी मिर्श आदा चाय के चमच प्या चिकन को मेरिनेट करने के लिए सबसे पहले इसमें मस्टर्ड पेस्ट, नमक, सोया सॉस, रेड़ चिली सॉस और दखनी मिर्च शामिल कर देंगे और चिकन पाउडर मिक्स करके आंट से 10 मिनट मेरिनेशन के लिए छोड़ देंगे अब एक कढ़ाई में 3-4 चमच कुकिंग ओईल डाल कर गरम होने रख देंगे जब तक ओईल गरम होता है मेरिनेट की हुई चिकन को अंडे, कॉन फ्लावर और ब्रेड ग्रम्स में कोट करके रख देंगे अब वुड़न स्टिक में पहले चिकन पिरोएंगे, फिर इसमें टिमाटर, प्यास और एक और चिकन का पीस पिरोएंगे और इसी तरह वोडन स्टिक्स तयार कर लेंगे गरम किये हुए तेल में अब ये स्टिक्स डाल कर गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे टेमाटर की चटनी, मज़ेदार चिकन स्टिक पोटी तयार है जी तो रेसिपी कार्ड आप लोगों ने देख लिया वो लोग जनों ने अभी अभी ट्यून इन किया था, और उन्हों ने भी रेसिपी कार्ड देख लिया होगा जी अनम तु कहां तक पहुँची वो चिकन जो आपने हम रेसिपी कार्ड की तरफ चप गए थे तो आप ने इसको फ्राइ कर लिया यह जो फाइनल इसकी लुक है यहाँ सामने है और यह बताएं कहां तक पहुची यह हमारी कुख हो गई और कलर आप देखें कैसा अच्छा गॉल्डन कलर आया है और स्टीमिंग देखें कि कम और में भी जो है हमने कितना अच्छा कुख किया इसे आज कल वैसे भी नोगों जाए जी बहुत मज़े का कलर है और कलर फुल सी यह डिश है आट ट्रैक भी करें खुश्बू भात मज़े की आ रही है तो मेरे मूं में पानी हा रहा है तो मैं सोच रही हूं कि क्यो ना इसको ट्राय कर लिया जाए जी बिल्कुल आप ट्राय करें और हमें बताएं कि यह क क्कि है तो इतनी मज़े की रसिपी मैंने घर में तो आज सक नहीं खाई हां मी बहुत अच्छा खाना बना ंती है अगर भाटेखेंगी तो पिटाई होगी घर में कैसे निखाई तेकिन यह कुछ डिफरेंट है बहुत मज़े की है और आम्सूर आपको त्राय करने चाहिए और अमी आपको भी ट्राय करनी चाहिए थैंक यू और घर में देखें आप इसली हमने बहुत जल्दी कुछिए बहुत कुछिंग की है और जो चीजे घर में अवेलेबल है बस नर्मल सी चीजें कोई नहीं चीज नहीं कोई ऐसी चीज नहीं है कि आपको बहुत से मंगवानी हुती हमें बिलाते हैं हमें यह मुका मिलता है कि हम नहीं नहीं डिशे आप को सामने ले एं और हमारे वीवर्स भी से फाइदी जो मुझे बहुत मझा आते हैं विल्कुल बहुत मसा आते हैं और विल्कुल अनम ने चुर्छी है विठ जड़ी ही, हम सिरफ आपको स्क्रीन पे नजह रहे होते हैं लेकिन आप चेटर हमारीаю पूरी टीम होती है, जिनकी भूस Mole के मैंनत होती है और सारी चीज़े हमें रेंज करके मिलती है हम तो सिर्फ मेकप रूम में जाते हैं पैठते हो और आके यहां पे आपको नजर आ रहे होते हैं लेकिन पीछे बहुत साए लोगों की एफर्ट्स होती है तो इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है वो खतम होता है जात हमारे जाते आपको टिप देना चाहूंगी यह के अगर आप कोई मील लेते हैं अगर आप डाइट पर हैं जो डाइट कॉंशस है उनको बताना चाहूंगी कि अपनी जो एक प्लेट है और उसके तीन पोर्शन पना लें एक पोर्शन में आप क्रूटीन आड कर सकते हैं, ए तो इन तीनो का पोर्शन अपनी डाइट में जरूर रखिये, इससे क्या होगा कि आप हेल्दी भी रहेंगे और खाना भी खाएंगे और पेट भी भर जाएगा, ठीके तो इसी के साथ ही हमारी प्रोग्राम का वक्त खतम होता है, आप इस डिश को एंजॉय करें अपने करेंगे एक नए शेफ के साथ, एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत-बहुत ख्याल रखियेगा, अलहाँ आपने से. करेंगे लिए प्रोग्राम का वक्त खता है, आपने से.